Hello everyone, I hope you all are fine. Welcome to Celeb Chit Chat with Mannu. In today's video we will talk about Chahat Pandey जो कि बिग बॉस हाउस में दिखाई दे रही हैं एंड फर्स्ट डे से ही लोगों का टारगेट बन चुकी हैं। सो इस वीडियो के अंदर मैं उनकी रियल लाइफ से जुड़े हुए काफ़ी सारे ऐसे सच मैं आप लोग के साथ में शेयर करने वाली हूं जो आपको पूरी तरह से हैरान कर देंगे। सो गाइस, चाहत जो कि बेसिकली मध्य प्रदेश के एक छोटे से गांव चंडी चोपड़ा से बिलोंग करती हैं। जब वो केवल पाँच साल की थी तभी उनके फादर उन्हें छोड़कर इस दुनिया को अलविदा कह गए थे। एंड गाइस, उनकी मदर ने तभी से उनकी और उनके दो छोटे भाइयों की परवरिश अकेले की थी, टीचिंग का जॉब करके। शुरुआत से ही उन्होंने डिसाइड कर लिया था कि उन्हें चाहत को एक्टिंग में ट्राई कराना है, जिसके लिए उन्होंने हर एक तरीके का स्ट्रगल भी फेस किया था। इसी वजह से गाइस, जब उनके पास पैसे नहीं थे और वो चाहती थी कि चाहत को ट्रेनिंग दी जाए, एक्टिंग स्कूल में एडमिशन दिलाया जाए, उस टाइम पर उनकी मदर ने अपनी गोल्ड की ज्वेलरी भी बेच दी थी। एंड गाइस, वो पूरी तरह से अपना मन बना चुकी थी कि उन्हें अपनी बेटी को एक्ट्रेस ही बनाना है। हालांकि गाइस, जैसे जैसे चाहत की एज बढ़ी उन्होंने उन्हें मुंबई भेज दिया था। एंड गाइस, एक्टिंग स्कूल से काफ़ी ज़्यादा कुछ सीखने के बाद फाइनली चाहत ने मुंबई का रुख किया एंड यहाँ पर ऑडिशंस देना शुरू कर दिया था। एंड उन्हें सबसे पहला चांस मिला था दूरदर्शन का एक टीवी शो था उसके अंदर। एंड गाइस, शुरुआत से ही चाहत को लीड रोल्स ही मिले थे, जिसके बाद उन्होंने काफ़ी सारा स्ट्रगल भी किया है एज मॉडल एंड उन्होंने काफ़ी सारे एडवर्टाइजमेंट्स भी किए। एंड गाइस, उनका जी टीवी का एक शो था हमारी बहू सिल्क, जिसमें उन्हें एक बहुत ही प्यारा सा कैरेक्टर मिला था, पर शो का बजट बहुत ज़्यादा गड़बड़ हो चुका था, इस वजह से उस शो को बहुत जल्दी बंद कर दिया गया था। एंड गाइस, आप सभी को याद होगा स्टार भारत का एक शो राधा कृष्ण, जो कि बहुत ज़्यादा पॉपुलर रहा है, सुमेध एंड मल्लिका सिंह के साथ जिस शो को शूट किया गया था। एंड गाइस, उसमें राधा बनी थी मल्लिका सिंह। पर आप सभी को जानकर हैरानी होगी कि पहले एज राधा चाहत को फाइनलाइज किया गया था, पर उस टाइम पर चाहत की कोई कंट्रोवर्सी हो गई थी, जिस वजह से वो शो का हिस्सा नहीं बन पाई थी। एंड इस चीज़ का उन्हें बहुत ज़्यादा अफसोस भी हुआ था। हालांकि गाइस, उसके बाद भी उनकी जर्नी रुकी नहीं एंड वो एक के बाद एक टीवी शो करती गई एज लीड। एंड गाइस, आज की डेट में वो काफ़ी अच्छी खासी एक्ट्रेस बन चुकी हैं। हालांकि गाइस, उनकी लाइफ जितनी स्मूथ लगती है उतनी स्मूथ रही नहीं है, बिकॉज उनकी आज से चार साल पहले एक कंट्रोवर्सी भी हुई थी, जिसकी वजह से उन्हें और उनकी मदर को जेल भी जाना पड़ा था। एंड गाइज, अभी हाल ही में इसी साल उन्होंने आम आदमी पार्टी से इलेक्शन भी लड़ा था। हालांकि गाइज, वो इस इलेक्शन में हार गई थी। सो बेसिकली चाहत ने इतनी कम एज में पॉलिटिक्स में भी जाने का डिसीजन लिया था। हालांकि गाइज, उसके बाद उन्हें सक्सेस नहीं मिली तो उन्होंने वापस से टीवी को कंटिन्यू किया।
पर जिस तरह से उनकी पर्सनैलिटी बिग बॉस हाउस में दिखाई दे रही है, उससे कहीं ना कहीं पता लगता है उनके ड्रेस सेंस से भी और उनकी बात करने के अंदाज से भी कि शायद वो आगे भी पॉलिटिक्स में ज्वाइन करना चाहती हैं। Because guys वो जिस तरह से टीवी में हमेशा पॉजिटिव रोल्स करती आई हैं, ग्लैमरस गाइस वो अपने आप को बिल्कुल भी शो नहीं करती हैं। एंड गाइस रियल पर्सनैलिटी में भी शायद वो इतनी ही टिपिकल और इतनी ही सीधी हैं। Because guys आप लोग देख सकते हैं उनका ड्रेस सेंस भी बहुत इजी है बिग बॉस हाउस के अंदर भी। And guys Bigg Boss house में ही हमें दिखाई दे रहे हैं उन्हीं के को एक्टर अविनाश। अब हम बात करते हैं chahat की शादी को लेकर। सो गाइस काफ़ी सारे लोगों को ऐसा लगता है कि chahat pandey की शादी हो चुकी है। सो गाइस इस सब में बिल्कुल भी रियलिटी नहीं है। chahat pandey की शादी तो बहुत दूर की बात है, उनका कोई आज तक love affairs भी नहीं रहा है। और गाइस अगर personal life में कुछ ऐसा रहा भी गया होगा तो ऑन कैमरा तो आज तक ऐसी कोई भी बात नहीं आई है। एंड उनके जो को एक्टर रह चुके हैं अविनाश मिश्रा, जो कि आपको बिग बॉस हाउस में ही दिखाई दे रहे हैं, उनके साथ में गाइस chahat जो है वो दो साल तक शो के अंदर काम कर चुके हैं वो दोनों साथ में। एंड वहाँ पर इन लोगों का कोई कंट्रोवर्सी हो गई थी, इन लोगों का कोई झगड़ा हो गया था, जिस वजह से इन दोनों के बीच में गाइस लड़ाई भी हो गई थी। वो सारी चीज़ें हमें बिग बॉस हाउस में भी देखने मिल रही है। कहीं ना कहीं अविनाश एंड chahat दोनों ही एक दूसरे से कटे-कटे दिखाई देते हैं। So if you like this video then please hit the like button, do subscribe to my channel for more interesting videos, press the bell icon to never miss any update.